नमस्कार दोस्तों, जय माता लक्ष्मी, जय माता सरस्वती। अगर आप अपने सोई हुई किस्मत को जगाना चाहते हैं, आप अपने सोए हुए भाग्य को जागृत करना चाहते हैं, तो बस इस बार की बसंत पंचमी के दिन खास तरीके से यह तीन काम कर लेना। ऐसा माना जाता है कि जो भी व्यक्ति, जो भी साधक सही तरीके से तीन काम कर लेता है, उनके जीवन में माता लक्ष्मी साथ ही साथ माता सरस्वती के कृपा के पात्र बन जाता है और उसका भाग्य जो रातों रात चमक जाता है। लेकिन आज की इस वीडियो में साथ ही साथ हम लोग जान लेते हैं आखिर बसंत पंचमी 2024 में कब है, इसका शुभ मुहूर्त क्या है, पूजा विधि क्या है, सब चीज़ों को जानने के साथ साथ हम उस तीन काम को भी अवश्य बताएंगे। आखिर वे कौन से तीन काम हैं जिन काम को करने से व्यक्ति के सोए हुए किस्मत जो है जाग जाते हैं, उसके सोए हुए भाग जो है बदल जाते हैं। तो बस तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू कर ही लेते हैं। लेकिन साथ ही साथ मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप भी चाहते हैं माता लक्ष्मी माता सरस्वती का आशीर्वाद प्राप्त करना तो कम से कम इस वीडियो को लाइक कर ही दीजिए। तो 2024 में बसंत पंचमी हिंदू पंचांग के अनुसार देखा जाए तो माघ मास के शुक्ल पक्ष के पंचमी तिथि को ही हर साल मनाया जाता और इस बार भी ठीक बसंत पंचमी उसी दिन मनाई जाएगी। 2024 में बसंत पंचमी जो 14 फरवरी के दिन मनाई जाएगी। बसंत पंचमी को श्री पंचमी भी कहा जाता है। साथ ही साथ इस दिन को सरस्वती पूजा के भी दिन से माना जाता है। और इस दिन ऐसा माना जाता है कि जो भी व्यक्ति, जो भी साधक और जो भी विद्यार्थी माता सरस्वती की पूजा यदि पीला वस्त्र जो धारण करके करता है तो माता सरस्वती के विशेष कृपा के पात्र बनता है। ऐसा शास्त्रों में ये भी वर्णित है कि सरस्वती पूजा का जो दिन होता है, इस दिन जो अभुज मुहूर्त का दिन होता है, मतलब कोई भी कार्य करने के लिए कोई खास मुहूर्त की जरूरत नहीं पड़ती है। बिना जो है मुहूर्त का ही आप जो काम करेंगे हंड्रेड परसेंट वह सफल हो ही जाता है। लेकिन आखिर पूजा विधि, शुभ मुहूर्त कुछ न कुछ तो जरूर लोग मानते ही मानते हैं, लेकिन कोई इस बार के शुभ मुहूर्त नहीं है। 14 फरवरी के दिन माता सरस्वती का पूजा कर सकते हैं। पंचमी का दिन जो है 13 फरवरी को दो बजकर के इकतालीस मिनट से दोपहर से स्टार्ट हो रहा है और 14 फरवरी को बारह बजकर के नौ मिनट तक है। इसलिए इस बार 2024 में बसंत पंचमी अर्थात सरस्वती पूजा 14 फरवरी को ही मनाया जाएगा। 14 फरवरी के दिन सुबह से लेकर के जब तक पंचमी अर्थात बारह बजकर के नौ मिनट तक भली बात पूजा कर सकते हैं या कोई भी कार्य कर सकते हैं। पूजा में आप माता सरस्वती का चित्रकला को ला करके आप रख सकते हैं, साथ में रोरी, चंदन, अबीर, इन सब चीज़ों को रख करके आप माता सरस्वती का भली भांति जो है पूजा कर सकते हैं। इस दिन जो है ऐसा माना जाता है कि देवी सरस्वती प्रकट हुई थी, इस वजह से माता सरस्वती के जन्म दिवस के रूप में यह जो है सरस्वती पूजा का दिन माना जाता है। अर्थात सरस्वती पूजा इसलिए माना जाता है क्योंकि इस दिन माता सरस्वती का जन्म हुआ था।
जब माता सरस्वती की पूजा करें तो पूजा के स्थान पर अर्थात उनकी मूर्ति के सामने, उनकी चित्रकला के सामने आप जो है कोई फल न रखे, बल्कि वाद्य यंत्र कोई ना कोई जरूर ही रखे। साथ ही साथ पुस्तक कोई ना कोई रख ही दे, क्योंकि यह जो है विद्या की देवी मानी जाती है, बुद्धि की देवी होती है, इसलिए उनसे जुड़ी ही चीज़ें जो रखनी चाहिए। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं आखिर इस बार के बसंत पंचमी के दिन वे कौन से तीन कार्य है जो हमें बिल्कुल करना ही चाहिए। और जो भी व्यक्ति, जो भी साधक यह तीन काम को कर देता है, उनके जीवन में माता सरस्वती और साथ ही साथ माता लक्ष्मी का वास हो जाता है। और जहाँ पर जो है दोनों बहनें रहती हैं, उनके जीवन में कभी किसी चीज़ की कमी नहीं हो सकती। इस दिन को श्री पंचमी के भी नाम से जाना जाता है। इस दिन जब आप माता सरस्वती की पूजा करते हैं तो माता सरस्वती की पूजा करने के साथ साथ हर साधक को माता काली का भी पूजा अवश्य ही करना चाहिए। और जब माता काली की पूजा करें, माता सरस्वती की पूजा करें, तो दोनों बहनों का एक साथ पूजा करते समय आपको माता सरस्वती के आपको बीज मंत्रों का उच्चारण करना है। वे कौन से मंत्र है? ओम एम ह्रीम क्लीम महासरस्वते नमः। इस मंत्र को कम से कम आप जो 108 बार जाप करते हैं, इस मंत्र को जाप करने से माता काली तथा माता सरस्वती के भी आप कृपा के पात्र बन जाते हैं। दूसरा नंबर का जो वह काम है, क्योंकि यह सरस्वती पूजा का जो दिन होता है विद्या का देवी कही जाती है, तो विद्यार्थियों के लिए बहुत ही खास दिन होता है। अगर कोई भी विद्यार्थी नौकरी करना चाहता है, अच्छी प्रमोशन करना चाहता है, अच्छे मार्क लाना चाहता है, मतलब वह अपनी तरक्की करना चाहता है, तो माता सरस्वती का प्रसन्न होना बहुत ही ज़रूरी है। तो हर विद्यार्थी को माता सरस्वती की कृपा पाने के लिए माता सरस्वती को पीला फूल जरूर ही अर्पित करना चाहिए। साथ ही साथ जो है आप जो माता सरस्वती को हरा फल भी अर्पित कर सकते हैं, लेकिन आपको इस दिन कुछ खास तामसिक चीज़ों का बिल्कुल ही नहीं इस्तेमाल करना है। साथ ही साथ अगला नंबर का जो काम है, बिल्कुल ही हर विद्यार्थी को, अगर कोई भी आपके घर का छोटा बच्चा वह पढ़ाई में उन्नति करना चाहता है, आगे करना चाहता है, तो सबसे पहले नंबर की बात है कि माता सरस्वती का इज्जत करे, माता सरस्वती का सम्मान करे, उनकी पूजा करे, उनके विधिवत जो है ध्यान करता है, तो उनके जीवन में माता सरस्वती का वास होता है। और जिन्हा पर भी माता सरस्वती जब बैठ जाती हैं तो बस उनके जीवन में चार चांद लगने से कभी कमी नहीं होगी। तो बस वह आखिर क्या काम है जो हर विद्यार्थी को, हर बुद्धिमान व्यक्ति को करना ही चाहिए। क्या करना है? आप जब माता सरस्वती को पूजा करते हैं तो माता सरस्वती की पूजा करते समय माता सरस्वती के चित्रकला के सामने मोर पंख जरूर रखना चाहिए। पूजा समाप्त होने के बाद उस मोर पंख को उठा करके हर विद्यार्थी को, हर व्यक्ति को अपने घर में ला करके किसी पुस्तक में जरूर रख दें। यदि ऐसा काम करते हैं तो माता सरस्वती का वास अर्थात माता सरस्वती की कृपा आपके साथ में हमेशा जुड़ी रहती है।
साथ ही साथ एक चीज़ और इस दिन बनता है कि कोई भी खास जब दिन होता है, कोई भी त्यौहार का दिन होता है, तो इस दिन जो दान देने का कुछ विधि विधान होता है, क्योंकि कुछ लोग चावल, आटा, गेहूं, अनाज छू करके दान देते हैं, लेकिन इस दिन बिल्कुल ही ऐसा नहीं करना है। आपको किसी प्रकार का कोई अनाज दे करके नहीं छू करके दान देना, बल्कि माता सरस्वती से जुड़ी हुई चीज़ों का ही दान करना चाहिए। आप ना कर सकें तो एक डायरी ही दान कर दें, मतलब कापी, कलम, पेन, कोई वाद्य यंत्र, कोई इंस्ट्रूमेंट, कोई बाजक या कोई कापी, एक छोटा सा 5 रुपये की डायरी खरीद करके दान दें। लेकिन शिक्षा से जुड़ी हुई चीज़ों का यदि दान करते हैं तो माता सरस्वती बिल्कुल ही प्रसन्न होती है, क्योंकि वह विद्या की देवी होती है, विद्या देने वाली होती है। और एक काम और ही करना चाहिए कि जो भी व्यक्ति माता सरस्वती को अपने मन में अस्थायी रूप से निवास करना चाहता है, उनको अपने घर में लाना चाहता है, अपने साथ लाना चाहता है, अपने जिन्हा पर, अपने जीभा पर जो उनको अस्थायी करना चाहते हैं, तो बस उसे विनम्र रहना ही होगा। जितना वह शांति से काम करेगा, जितना वह कम बोलेगा, शांति से धैर्य होकर के वह काम करेगा, उसके साथ में ही माता सरस्वती का वास होता है। कभी क्रोधी, कभी नाराज, कभी घमंडी, इन लोगों के साथ में कभी भी माता सरस्वती का वास नहीं होता। एक खास काम हम सभी लोगों को अवश्य करना चाहिए। अगर कोई भी व्यक्ति, कोई भी साधक ऐसा काम करता है तो उसके साथ में माता सरस्वती का आशीर्वाद अवश्य ही होता है। और जिसके साथ में माता सरस्वती का आशीर्वाद लगेगा वहाँ पर तो माता लक्ष्मी दौड़े दौड़े खुद चली आती है। तो बस आज के इस वीडियो में मैंने आपको जो कुछ भी खास जानकारी दी है, अगर आपको अच्छी लगी हो तो कम से कम वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और साथ में सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।